तो ये कहानी शुरू होती है हैना नामी एक लड़की को दिखाते हुए। हैना अपने डैड के साथ वीरान बर्फानी जंगलों में रहती है। दुनिया से इतना दूर होने के बावजूद भी उसे सब कुछ आता है। उसके डैड Eric ने उसे छह अलग अलग तरह की लैंग्वेजेस सिखाई है। कराटे और hand to hand combat fighting में तो कोई उसे हरा ही नहीं सकता। निशाना चाहे वो तीर से लगाए या गन से, वो कभी अपना निशाना नहीं चूकती। और इस सब की ट्रेनिंग पिछले तेरह सालों से Eric उसे दे रहा है। Eric को ये सब चीजें इसलिए आती थी क्योंकि वो एक CIA एजेंट था। और फिर एक दिन उसे कंपनी का एक राज पता चल गया। ऐसे वो कंपनी के लिए खतरा बन गया। CIA के लोग उसे मारना चाहते थे, लेकिन वो खुद की और अपनी बेटी की जान बचाकर यहाँ दुनिया से बहुत दूर आ गया। रात में जब Eric हैना को म्यूजिक के बारे में पढ़ा रहा था तो तब हैना उसे कहती है कि मैं उसे खुद अपने कानों से सुनना चाहती हूँ, मैं बाहर दुनिया में जाना चाहती हूँ। जिसके जवाब में Eric कहता है तुम जानती हो ना कि बाहर की दुनिया तुम्हारे लिए सेफ नहीं। हैना कहती है नहीं डैड, मुझे नहीं लगता, मुझे लगता है कि मैं दुनिया में जाने के लिए तैयार हूँ, मैं अब हर मुश्किल का सामना करने के लिए तैयार हूँ। उसकी ये बात कहते ही Eric एक गड्ढा खोलकर एक डिवाइस उसके सामने लेके आता है। वो इस डिवाइस को हैना के सामने रखता है और कहता है इस स्विच को दबाते ही CIA को हमारी लोकेशन का पता चल जाएगा, लेकिन इस स्विच को सोच समझ कर दबाना, इसको दबाने के बाद तुम्हारे पास पीछे आने के सभी रास्ते बंद हो जाएंगे और उस टाइम पर तुम्हें हर हाल में CIA की एजेंट Marisa को मारना होगा जो तुम्हें और मुझे मारना चाहती है। Eric की सारी बातें करते हुए ही हैना बगैर डरे उस स्विच को दबा देती है। CIA को फौरन उनकी लोकेशन का पता चल जाता है और अब CIA की एजेंट Marisa एक मीटिंग बुलाती है। वो मीटिंग में सबको बताती है कि Eric का पता चल चुका है। Eric एक बहुत ही अच्छा और काबिल CIA एजेंट था, उसे पकड़ना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि उसके पास कंपनी के सीक्रेट्स हैं। दिखाया जाता है कि एक फोर्स को Eric के घर Eric को पकड़ने के लिए भेज दिया जाता है, जबकि यही हम Eric को देखते हैं जो हैना से कह रहा था कि जैसा मैं कहूँ तुम्हें वैसा ही करना है, अब हम मर्लिन में मिलेंगे और तुम भी मर्लिन आओगी। ये कहते ही वो तो यहाँ से जा चुका था, लेकिन अब चारों तरफ से हैना के घर को पुलिस ने घेर लिया था। जैसे ही दो पुलिस वाले अंदर आते हैं, हैना एक ही मिनट में दोनों को वहाँ पर मार गिराती है, लेकिन फिर बाकी फोर्स हैना को पकड़कर CIA के हेडक्वार्टर्स ले आती है। यहाँ पर सबसे पहले एक ऑफिसर उसे इंटरोगेट करने के लिए आता है, जिससे वो बात नहीं करती और कहती है कि मैं सिर्फ Marisa से बात करूंगी। ये सुनते ही अब एक और लड़की इस रूम के अंदर आई थी, तकरीबन वो Marisa जैसी ही दिख रही थी, जो हैना से कहती है बोलो मैं ही Marisa हूँ। अब हैना इस एजेंट से काफी सारे सवाल करती है ये कंफर्म करने के लिए कि वो एजेंट Marisa है भी या नहीं। ये एजेंट हैना के सभी सवालों के सही जवाब दे रही थी, क्योंकि उसके माइक्रोफोन्स के जरिए Marisa उसे सारे सवालों के जवाब दे रही थी। जैसे ही हैना को ये बात कंफर्म हो जाती है कि वो Marisa ही है, तो वह उसके गले लग के रोने लग जाती है। ऐसे में बाहर जो एजेंट्स थे हैना पर नजर रखे हुए, उन्हें खतरा महसूस होता है और वो लोग हैना को बेहोश करने के लिए एक इंजेक्शन लेकर अंदर बढ़ते हैं। जैसे ही वो अंदर आती है, हैना बड़ी ही आसानी से उन दोनों एजेंट से लड़ते हुए उन्हें गिरा देती है। उसे गन लेते ही वो सबसे पहले Marisa बनी हुई एजेंट का मर्डर करती है और फिर बाकी दोनों एजेंट्स का मर्डर करते ही वो यहाँ के सिक्योरिटी कैमरास भी शूट करके तोड़ देती है, जिसके बाद वो यहाँ से भाग चुकी थी। Marisa जो दूसरे चैम्बर में बैठी ये सब कुछ देख रही थी, वो बहुत ज़्यादा शौक थी। यहाँ CIA के लैब में हैना का ब्लड टेस्ट भी हो रहा था और उसके डीएनए में इन लोगों को कुछ एबनॉर्मल मिलता है। वे वो इस रिपोर्ट को देख रहे थे कि हैना लैब के अंदर भी आती है और अपनी मेडिकल रिपोर्ट लेकर यहाँ से भाग जाती है। इस टाइम पर बहुत से एजेंट्स उसे पकड़ने के लिए आती है, लेकिन वो सभी को चकमा देके टनल्स के जरिए यहाँ से निकलने में कामयाब रहती है। टनल की दूसरी ओपनिंग एक सहरा में थी। इसी वक्त पर हैना के ऊपर से कुछ गाड़ियाँ गुजरती हैं, जिनके साथ लटकते हुए वो काफी दूर पहुँच जाती है और यहाँ पर उसे मिलते हैं दो बहन भाई, जिसमें से बहन का नाम है सोफी। सोफी उसे लिफ्ट देने की ऑफर करती है, लेकिन हैना को यहाँ अकेले चलना ही ज्यादा बेहतर लग रहा है। सीन कट होकर हमें Marisa को दिखाया जाता है जो अपने लॉकर से Eric की फाइल निकाल कर चला रही थी। आखिर उसकी Eric और हैना से क्या दुश्मनी है, ये जानने के लिए स्टोरी फ्लैशबैक में जाती है, जहाँ दिखाया जाता है कि Marisa ने Eric की गाड़ी पे हमला कर दिया है। इस वक्त Eric की गाड़ी में हैना की मॉम और हैना भी थी। Marisa के किए हुए हमले की वजह से हैना की मॉम मर जाती है और Eric हैना को लेकर वहाँ से जंगलों में भाग जाता है और तभी से Marisa उसे ढूंढ रही थी। दूसरी तरफ दिखाया जाता है कि हैना चलते चलते एक करीबी गांव तक पहुंची है, जहाँ वो दिखती है कि काफी लोग कपड़े धो रहे हैं। इन्हीं में से कुछ लोगों के कपड़े चुरा कर वो वहाँ एक होटल में जाती है। हैना के पास इस टाइम पैसे नहीं थे। वो होटल मालिक से मदद करने को कहते हुए उससे एक फ्री में रूम मांगती है। इस होटल का मालिक तो एक अंग्रेज को अरबी में बात करते हुए देखकर ही इम्प्रेस हो चुका था। वो उसे रहने के लिए कमरा दे देता है। रात में इसी होटल के अंदर उसे सूफी भी मिलती है। वो उसे अपने साथ डिनर पे इनवाइट कर लेती है और ये लोग यहाँ बहुत बातें करते हैं। सुबह होने पर सूफी की फैमिली अपने घर के लिए वापस चली जाती है और उन्हीं की गाड़ी में छुपकर हैना भी उनके पीछे निकल जाती है, जबकि पीछे से CIA एजेंट होटल के मालिक को पकड़ लेते हैं हैना का पता चलाने के लिए। और सीसीटीवी कैमरास को चेक करने पर पता चलता है कि हैना सूफिया के फैमिली की गाड़ी में बैठकर भाग चुकी है, जिसके बाद CIA एजेंट्स इस बूढ़े आदमी को मार देते हैं। यहाँ दिखाया जाता है कि Eric भी पानी के रास्ते से शहर पहुंच चुका था, जिसे सबसे पहले दो पुलिस ऑफिसर्स देख लेते हैं। इससे पहले कि वो उसे मार देते, Eric खुद ही उनको मार कर पानी में गिरा देता है और इस चीज की खबर Marisa को भी हो जाती है। दूसरी तरफ हम हैना को सोफिया की गाड़ी में देख रहे हैं, जो उनकी फैमिली को एंजॉय करता देखकर खुश हो रही थी। इस टाइम पर सोफिया का छोटा भाई उसे देख लेता है, लेकिन वो किसी को हैना के बारे में कुछ नहीं बताता। ये लोग जब रास्ते में एक दूसरे होटल पर रुकते हैं तो तब सोफिया भी हैना को अपने साथ देख लेती है और वो इस मर्तबा हैना को भागने या छुपने के बजाय अपने साथ रुकने को कहती है और इस मर्तबा हैना भी उसकी बात मान चुकी थी। और यहाँ पर हैना सोफिया को बताती है कि वो अपने डैड से मिलने के लिए बर्लिन जा रही है। इसी होटल में सोफिया के साथ ये लोग एक लड़के से मिलते हैं जिसकी हैना से दोस्ती हो जाती है। ये लोग बाइक की सैर करते हैं, बहुत एंजॉय करते हैं और जैसे ही ये लड़का हैना के साथ कोई बदतमीजी करने की कोशिश करता है तो हैना उसे बुरी तरह पटक कर जमीन पे गिरा देती है। यहाँ दिखाया जाता है कि Marisa हैना को ढूंढते ढूंढते हैना की नानी के घर पहुंच चुकी थी। वो यहाँ इस ओल्ड लेडी से हैना के बारे में पूछती है, लेकिन जब वो कोई जवाब नहीं देती तो Marisa बिना रहम दिखाए उनके सर पे शूट करते हुए उनको मार देती है। सीन कट होकर Eric को दिखाया जाता है जो कि हैना से मिलने के लिए जा रहा था। रास्ते में जब वो नोटिस करता है कि बहुत से लोग उसका पीछा कर रहे हैं तो वो उन सबसे छुटकारा पाने के लिए खुद एक बेसमेंट पे आ जाता है। उसके पीछे ही उसका पीछा करने वाले लोग भी आ चुके थे, जिन सबको वो मिनटों में ही हराते हुए यहाँ से निकल चुका था। और इन गार्ड्स के ही वॉकी टॉकी से Eric को ये पता चलता है कि वो गार्ड्स और किसी के नहीं बल्कि Marisa के थे। अब Eric Marisa से बात करते करते उसके घर पहुंच जाता है और उसके एक गार्ड को गोली मारकर उसके घर के अंदर घुसाता है। लेकिन Marisa भी चालाक थी, वो उसके घर के अंदर आने से पहले ही यहाँ से भाग चुकी थी। दूसरी तरफ हमें हैना को दिखाया जा रहा था जो सोफिया के साथ वैन में बैठी हुई थी। यहाँ सोफिया की मॉम को पता चलता है कि कोई उनका पीछा कर रहा है। ये बात हैना को भी पता चल जाती है। हैना जानती थी कि ये सब लोग उसी के पीछे पड़े हुए हैं। वो यहाँ एक फैसला करते हैं इस फैमिली को बचाने का। वो सोफिया से कहती है जो भी हो जाए मेरे पीछे मत आना, और ये कहकर वो गाड़ी से निकलकर वहाँ से भाग जाती है, जहाँ पर Marisa के भेजे हुए लोग उसका पीछा करते हैं, लेकिन वो स्टोरेज में पड़े कंटेनर्स के अंदर अपने आप को गायब करके उनसे बच जाती है। और जैसे ही उनमें से एक आदमी की नजर हैना के ऊपर पड़ती है तो हैना बिना वक्त ज़ाया किए उन्हें पीटना शुरू कर देती है। उसके अंदर दो दो आदमियों से एक साथ लड़ने की ताकत थी, वो बहुत ही महारत से लड़ रही थी और पीछे आकर ये सब सोफिया देख लेती है। सोफिया अब हैना से डर चुकी थी, वो अब भागकर अपनी गाड़ी में वापस चली गई थी। Marisa के काफी बंदों को ठिकाने लगाने के बाद Marisa का एक और एजेंट पूरी तरह हैना के पीछे पड़ जाता है। उससे बचने के लिए हैना भागती है, लेकिन अब आगे रास्ता भी बंद हो चुका था। सामने समुद्र था जिसके अंदर कूद कर हैना अपने आप को इन आदमियों से बचा लेती है। और अब हैना की इन्फॉर्मेशन लेने के लिए ये सारे एजेंट्स सोफिया की फैमिली को बंदी बना लेते हैं। इनको इंटेरोगेट करने के लिए यहाँ पर Marisa आती है और छोटे बच्चे से हैना के बारे में पूछती है, जो उसे बता देता है कि हैना अपने डैड से मिलने के लिए बर्लिन जा रही थी और ये बात हैना ने उन्हें होटल में बताई थी। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि हैना पानी में तैरते हुए एक बोट में बैठ चुकी थी और इसी बोट के जरिए वो अब उस शहर पहुंच चुकी थी जहां उसके डैड ने उसे मिलने को कहा था। उनकी बताई हुई लोकेशन एक पार्क के अंदर बनी हुई दुकान थी जहाँ पर उसे एक मैजिशियन मिलता है। वो हैना के यहाँ आने के बारे में पहले से ही जानता था। यह आदमी हैना को एक लेटर और एक पासपोर्ट देता है, साथ में एक एड्रेस भी। बातों ही बातों में ये मैजिशियन हैना को बताता है कि मैं तुम्हारी मॉम को जानता था, वो एक बहुत अच्छी सिंगर थी और मेरी बहुत अच्छी दोस्त भी। वो हैना की मॉम का गाना भी यहाँ पे प्ले करता है और यहाँ हैना पहली मर्तबा अपने कानों से वो गाना सुन पाती है। अभी ये लोग एंजॉय कर रहे थे कि इतने में Marisa और उसके लोग उसे ढूंढते हुए यहाँ आ चुके थे, जिसको ये मैजिशियन देख चुका था। वो हैना से छुपने को कहता है। यहाँ मैजिशियन के घर आते ही एजेंट्स मैजिशियन को मारना शुरू कर देते हैं और उससे Eric और हैना के बारे में पूछते हैं, लेकिन यह आदमी कुछ भी बताने से साफ इनकार कर देता है। इतने में ही यहाँ पर Marisa को अपने उस एजेंट की कॉल आती है जिसने उसे हैना को पकड़ने के लिए भेजा हुआ था। हैना की इन्फॉर्मेशन निकालने पे उसे ये बात पता चलती है कि Eric ने हमेशा हैना से झूठ बोला हुआ है कि वो हैना का बाप है। असल में वो आपके उस एक्सपेरिमेंट के बारे में सब कुछ जानता है जिसको आप सालों पहले ही बंद कर चुकी हैं। Marisa और उसके एजेंट की ये सारी बातें हैना भी सुन चुकी थी और सबसे ज्यादा इस बात ने उसे सदमा दिया था कि Eric ने हमेशा उससे उसके बाप होने का झूठ बोला। इन सबके यहाँ से जाने के बाद वो पिछले दरवाजे से यहाँ भागती है और नेट कैफे में जाकर अपने डैड यानी Eric के बारे में सर्च करती है, जहाँ उसे ये बात पता चल जाती है कि Eric तो मैरिड भी नहीं था। यानी Marisa और उसके एजेंट जो भी बातें कर रहे थे वो सब सच थी। Eric सच में उसके डैड नहीं थे। अब वो मैजिशियन के दिए एक एड्रेस पे जाती है। ये उसकी ग्रैंड माँ का एड्रेस था, जहाँ जाने पे वो अपनी ग्रैंड माँ की पिक्चर के ऊपर लगी हुई गोली का निशान देखती है, जो तब आया था जब Marisa ने उसकी ग्रैंड मॉम को मारा था। वो जान चुकी थी कि अब उसकी ग्रैंड मॉम मर चुकी है। अभी वो इसी सदमे में थी कि यहाँ पर Eric आ जाता है। वो Eric से मिलकर खुश होने के बजाय उससे सवाल करती है कि क्या तुम मेरे डैड नहीं हो, जो सुनकर Eric थोड़ा कंफ्यूज हो जाता है। वो उससे कहता है मैंने तुम्हें इतना बड़ा किया, मैंने तुम्हें पाला, लेकिन hanna कहती है नहीं, सच बताओ तुम मेरे डैड हो कि नहीं। और यहाँ आखिर Eric को सच बताना ही पड़ता है कि वो सच में hanna के डैड नहीं थे। वो उसे अब अपनी कहानी सुनाता है कि उसे hanna कैसे मिली थी। वो एक CIA एजेंट था और उसे एक मरतबा किसी खास मिशन के लिए प्रेग्नेंट लेडीज को ढूंढने का काम दिया गया और तुम्हारी मॉम भी उन लोगों में से ही एक थी। उस प्रोजेक्ट के अंदर बच्चों के पैदा होने से पहले ही उनके डीएनए के अंदर कोई खास सीरम इंजेक्ट कर दिया जाता था, जिसकी वजह से जब वो बच्चे पैदा हों तो उनके अंदर ना तो डर हो और ना ही वो रहम खा सके। ऐसा करने से CIA अपनी एक बहुत ही मजबूत आर्मी बनाना चाहती थी और उनकी लड़ाई करने की ताकत किसी आम इंसान से कहीं ज्यादा हो। Eric बताता है कि मैंने बीस औरतों को इस प्रोग्राम में शामिल किया, सब कुछ नॉर्मल चल रहा था, लेकिन जब सारे ही बच्चे दो साल के हुए तो Marisa ने उस रिसर्च फैसिलिटी को बंद करवा दिया। उसने बहुत से लोगों को मार दिया, वो तुम्हें भी मारना चाहती थी, लेकिन मैं तुम्हें बचा कर वहाँ से दूर ले गया। उसने जब हम पर हमला किया तो तुम्हारी मॉम उस हमले में मारी गई। Eric बताता है कि मैं जानता हूँ कि Marisa अपने इस एक्सपेरिमेंट का नामो निशान मिटाना चाहती थी और इसलिए वो कभी भी तुम्हें ढूंढ कर मार देती, तुम्हारे ऊपर कोई भी खतरा ना आए, इसीलिए मैं तेरह साल तुम्हें ट्रेन करता रहा ताकि तुम अपना सेल्फ डिफेंस कर सको। तुम मानो या ना मानो, मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ। बेशक मैं तुम्हारा असली डैड नहीं हूँ, लेकिन एक बाप से ज्यादा तुम्हें प्यार करता हूँ। ये सारी बातें सुनकर hanna को और भी ज्यादा गुस्सा आ चुका था। इतनी बड़ी सच्चाई वो आज जान रही थी, उसकी पूरी जिंदगी धोखा थी। वो यहाँ से जाने लगती है। Eric जब उसे रोकने की कोशिश करता है तो वो Eric की ही सिखाई हुई लड़ाई उसी के साथ लड़कर उसी को हरा कर यहाँ से भाग जाती है। देखते ही देखते यहाँ पर Marisa भी आ जाती है। उनकी गाड़ियाँ देखकर Eric Marisa को यहाँ से भागने को कहता है और खुद Marisa के लोगों का ध्यान भटकाने की कोशिश करता है। यहाँ पर Marisa के एजेंट Eric को दोनों तरफ से घेर लेते हैं। Eric यहाँ दोनों से अच्छा लड़ता है और दोनों को ही हरा देता है। इससे पहले कि वो उन दोनों को मार देता, पीछे से Marisa गोली चलाकर उसे ही मार देती है। दिखाया जाता है कि hanna अब उसी मैजिशियन के घर गई थी जहां उसे Eric ने पहली मर्तबा आने को बोला था, लेकिन यहाँ ये मैजिशियन भी मर चुका था। पीछे पीछे Marisa भी उसे ढूंढते हुए पहुंच चुकी थी। hanna के पास इस वक्त Marisa से लड़ने के लिए कोई हथियार नहीं था। वो अब मैजिशियन की बॉडी से वो हथियार निकालती है जिसके जरिए उसे मारा गया था। वो यहाँ से भागने की जब कोशिश कर रही थी तो सामने से बंदूक लिए Marisa आ चुकी थी, जहाँ वो hanna से कहती है कि मैं तुम्हारी मदद करना चाहती हूँ। hanna जवाब में कहती है नहीं, मुझे किसी की मदद नहीं चाहिए, सब खत्म हो चुका है, मैं अब किसी को कुछ नहीं करना चाहती, तुम भी मेरे रास्ते से हट जाओ। इससे पहले कि ये दोनों ही यहाँ से चले जाते, ये दोनों एक दूसरे के ऊपर हमला करती है, जहाँ Marisa तीर लगने से जख्मी हो जाती है और hanna के पेट में गोली लगती है। लेकिन जैसा हमें पहले पता है, कि उसके डीएनए में कोई एक्स्ट्रा पावर थी। वो इस गोली लगने के बावजूद भी उठ चुकी थी। वो इस वक्त Marisa का पीछा करती है, जहाँ जख्मी Marisa अपने आप को हैना से बचाने वाली थी। यहाँ से भागने की कोशिशों में गलती से मरीना का पाँव स्लिप होता है और वो वापस नीचे गिर जाती है। उसके हाथ में पकड़ी हुई गन भी छूट चुकी थी, जो अब हैना के हाथ लग चुकी थी। हैना उस बंदूक को उठाती है और अब Marisa को ही मार डालती है। उसने अपनी जिंदगी के सबसे बड़े खतरे को मार डाला था और अब वो आज़ाद थी। लेकिन दुख इस बात का था कि जिसे उसने इन खतरों से लड़ने के लिए तैयार किया है ना, अब उसे भी खो चुकी थी। यानी वो अपने डैड Eric को खो चुकी थी, जिसका उसे दुख भी था। वो अब अकेली रहने वाली थी और इस सब के साथ ये कहानी यहाँ खत्म हो जाती है।